राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishnabhakti में। आज की वीडियो में हम आपको चैत्र नवरात्रि की पूजा सामग्री बताएंगे। पूजा के लिए हमें किन किन सामग्री की आवश्यकता होगी वो हम आज की वीडियो में देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आप पूजा के लिए चौकी ले लें। चौकी आप बड़ी या छोटी अपनी सुविधा के अनुसार ले सकते हैं। आप चौकी पे बिछाने के लिए लाल रंग का कपड़ा ले लें, क्योंकि माता रानी की पूजा में लाल रंग का ही प्रयोग किया जाता है। तो आप कोई भी लाल रंग का कपड़ा ले लें। अगर आपके पास लाल और पीले रंग के पैटर्न का कोई कपड़ा है तो आप वो भी ले सकते हैं। इसके बाद माता रानी की फ़ोटो या मूर्ति जो भी स्वरूप है आपके पास, आप वो ले लें। इसके साथ देखिए, हम गणेश जी की मूर्ति भी ले लेंगे, क्योंकि बिना गणेश जी के कोई भी पूजा पूर्ण नहीं मानी जाती। तो हम गणेश जी की मूर्ति ले लेंगे। अब देखिए, पूजा के लिए हम एक लोटा शुद्ध जल ले लेंगे। तिलक करने के लिए हम रोली ले लेंगे और गणेश जी को तिलक करने के लिए हम पीला चंदन ले लेंगे। अक्षत ले लेंगे। अक्षत को आप चाहे तो कलर भी कर सकते हैं या फिर आप सादा भी ले सकते हैं। इसके बाद वस्त्र स्वरूप कलावा ले लेंगे, सुपारी ले लेंगे, नवग्रह और षोडश मातृका बनाने के लिए। अगर आप इनके बिना पूजा करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। साथ में हम यथाशक्ति दक्षिणा ले लेंगे। आरती के लिए हम कपूर ले लेंगे और जोत जलाने के लिए हम दीपक ले लेंगे। इसके साथ देखिए, अगर आप अखंड दीपक जलाना चाहते हैं तो मिट्टी का या धातु का एक बड़ा दीपक ले लें और इस तरह से बनी हुई बाती ले लें, या फिर आप घर पर भी सवा हाथ की बाती बना सकते हैं। गणेश जी के लिए हम जनेऊ ले लेंगे। इसके बाद हम इत्र ले लेंगे और देखिए इस तरह की बनी हुई डेली के लिए हम बाती ले लेंगे। आप लंबी या गोल बाती भी ले सकते हैं। रोज भोग के लिए हम लौंग और इलायची ले लेंगे। तो आप लौंग और इलायची थोड़ा ज़्यादा ही लें, क्योंकि हमें पूरे नौ दिन तक माता रानी को भोग लगाना है। इसके बाद देखिए, कलश स्थापना के लिए हम कलश ले लेंगे। कलश आप मिट्टी का, तांबे का, पीतल का जो भी लेना चाहे वो ले सकते हैं। कलश में डालने के लिए हम गंगाजल ले लेंगे और कलश पे रखने के लिए हम एक प्लेट ले लेंगे। इसके बाद कलश को सजाने के लिए हम आम या अशोक के पत्ते ले लेंगे। आपको जो भी पत्ते मिल जाए आप वो पत्ते ले लें। अब देखिए, कलश में डालने के लिए हम हल्दी की गांठ, लौंग, इलायची, सिक्का, सुपारी सभी चीज़ ले लेंगे।
अगर आपके पास हल्दी की गांठ नहीं है तो आप हल्दी पाउडर भी ले सकते हैं। इसके बाद हम एक पानी वाला नारियल ले लेंगे। नारियल पर लपेटने के लिए चुनरी या कलावा ले लेंगे। अब देखिए कलश में डालने के लिए हम शुद्ध जल ले लेंगे। तो ये हमारी कलश स्थापना की सभी सामग्री हो गई। इसके बाद देखिए ज्वारे बोने के लिए हम मिट्टी का कुंड ले लेंगे। आप कोई भी मिट्टी का कुंड ले लें। और हमें मिट्टी लेना है तो आप साफ जगह की मिट्टी लें। मिट्टी में अगर कंकड़ पत्थर है तो उसे आप साफ कर लें। अब देखिए हम जौ ले लेंगे, तो आप जौ भी बो सकते हैं और गेहूं भी बो सकते हैं। तो आप जो भी बोना चाहे आप वो ले लें। इसके बाद माता रानी के लिए हम चुनरी ले लेंगे, श्रृंगार का सामान ले लेंगे। तो देखिए अगर आप सोलह श्रृंगार लेना चाहते हैं तो सोलह श्रृंगार ले लें, नहीं तो आप इस तरह से जो श्रृंगार का पैकेट आता है वो भी ले सकते हैं। अब देखिए भोग के लिए हम बतासे ले लेंगे। आप बतासे, मिश्री, मिठाई, फल जो भी लेना चाहे वो ले सकते हैं। और देखिए रोज़ दीपक जलाने के लिए या अखंड ज्योत के लिए घी या तिल का तेल ले लेंगे। हवन करने के लिए हम मिट्टी का छोटा या बड़ा इस तरह का कुंड ले लेंगे। नवरात्रि में रोज़ हवन किया जाता है, तो आप हवन के लिए मिट्टी का कुंड या एक बड़ा दीपक भी ले सकते हैं। इसके बाद देखिए हम उपले ले लेंगे हवन करने के लिए। और देखिए आप चाहे तो हवन सामग्री से भी हवन कर सकते हैं, तो आप हवन सामग्री ले लें। दीपक जलाने के लिए हम माचिस ले लेंगे। इसके बाद देखिए पूजा के लिए हम फूल ले लेंगे, तो आप फूल ले लें। गणेश जी के लिए हम दुर्वा ले लेंगे। तो देखिए ये वो टोटल पूजा की सामग्री है जो हमें नवरात्र पूजा के लिए चाहिए होगी। और देखिए ये मैंने आपको ज़रूरी सामग्री बताई है, आप इसमें बढ़ा भी सकते हैं। तो आप नवरात्रि से पहले अपने पूजा की तैयारी कर लें ताकि आपको पूजा करने में आसानी हो। अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल radhekrishnabhakti को सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।